अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज की इस वीडियो से हम लोग character arrays in C plus plus को स्टडी कर रहे होंगे, जिसमें हम लोग इसके सिंटेक्स को और इसका जो इनपुट आउटपुट एंड उसमें कुछ क्वेश्चंस आते हैं उनको सॉल्व कर रहे होंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा आज ये पार्ट होने वाला है एंड आई होप कि आपका करेक्टर अरेज के बारे में जो भी डाउट एंड कन्फ्यूजन है वो इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल क्लियर होने वाला है। तो अब हमने C plus plus programming course start किया हुआ है फ्रॉम बिगिनर टू एडवांस, और इसमें हम लोग इंटीजर अरे पढ़ चुके हैं इससे पहले, जिसमें हमने इंटीजर अरे की input output and frequency checking और एक दो इस तरह के बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस किए थे। अगर आपने वो चेकआउट नहीं किए हैं तो आप वीडियो में डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक एक्सेस कर लें, जहाँ पे आप लोगों को बहुत ही अच्छे इंटरेस्टिंग सी प्लस प्लस के बिगिनर टू एडवांस पार्ट्स मिल जाएंगे। तो आज की स्पेसिफिक वीडियो में हम लोग करेक्टर अरेज को डिस्कस कर रहे हैं, तो उससे पहले हम लोग करेक्टर अरेज का सिंटेक्स के बारे में बात कर लेते हैं कि करेक्टर अरेज का सिंटेक्स क्या है। तो सिंटेक्स के लिए हम लोग सबसे पहले क्या लिखते हैं कि एक करेक्टर के नाम से, कैर के नाम से हम एक वेरिएबल लिखते हैं, एक ना सॉरी एक डाटा टाइप लिखते हैं करेक्टर जो कि कैर है, और उसके बाद हम अरे का नेम लिखते हैं। जिस तरह हम वन इंटीजर अरे में कर रहे थे कि अरे का नेम होता था, it could be my name, Hamza भी हो सकता है, लेकिन हम स्पेसिफिकली इसमें हम कह देते हैं कि इट्स अ नेम, तो करेक्टर नेम ही कह देते हैं। तो हमने अरे का नेम लिख दिया और पहले हमने डाटा टाइप लिखी विच इज़ कैर, और उसके बाद हमने अरे का नाम लिख दिया। फिर हमने साइज़ बताना है कि कितना साइज़ जो है वो उस करेक्टर अरे का है। तो आपको पता है कि करेक्टर क्या करता है कि लेट्स सपोज अगर मैं कैर कैर एन में कोई भी डाटा स्टोर करवाना चाहता हूँ तो मैं उसमें ए स्टोर करवा सकता हूँ, ठीक है, ए स्टोर हो सकता है उसमें, या फिर उसमें बी स्टोर हो सकता है। तो एक करेक्टर उसमें यूज़ हो सकता है, क्योंकि करेक्टर और वर्ड में ये डिफरेंस है कि अगर एक नाम है हमज़ा तो ये एक पूरा वर्ड है, लेकिन अगर इसके करेक्टर्स देखें तो it has five characters which which is H A M Z A. तो इसका आपको आई होप कि क्लियर हो चुका होगा। अब हम देखते हैं कि करेक्टर नेम के बाद हमने उसके बाद जैसे इंटीजर अरेज में हम कह रहे थे कि हम उसका साइज़ लिखते थे, तो नेम के बाद हम इधर यहाँ पे उस अरे का साइज़ देंगे करेक्टर अरेज का, कि उसमें कितने करेक्टर्स को हमने स्टोर करवाने हैं। तो मोर स्पेसिफिकली आज की इस वीडियो में हम लोग इसका जो साइज़ है वो भी यूज़र से ले लेते हैं कि उसने कितना साइज़ जो है वो एंटर करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एक वेरिएबल डिक्लेयर करवा देते हैं इंट साइज़ के नाम से, और हम कहते हैं यूज़र को एक मैसेज डिस्प्ले करवा देते हैं ना कि किस तरह कितना साइज़ यूज़र ने एंटर करना है। तो हम कहते हैं कि जी enter the size of array, तो इट मीन्स कि यूज़र एंटर कर देगा कि उसको कितना साइज़ जो है वो चाहिए उस पर्टिकुलर करेक्टर अरे का, और हम उसी सी इन साइज़ के नाम से एक वेरिएबल में उसको स्टोर करवा लेते हैं। उसके बाद इस नेम की जगह पे अगर मैं फाइव फोर कुछ भी लिखूँ तो इट विल वर्क फाइन, लेकिन हम क्योंकि स्पेसिफिकली उसका साइज़ एक साइज़ के वेरिएबल में स्टोर करवा चुके हैं, तो अब मैं करेक्टर नेम के बाद अगर साइज़ लिख दूँ तो it will work very appropriately. So अब हमने यहाँ तक क्या किया है कि डिक्लेयर करवा चुका है कि करवा लिया है कि किसी भी एक करेक्टर के जो अरे है उसको डिक्लेयर करवा लिया हमने। अब हम इसको initialize भी करवा सकते थे, लेकिन उसके लिए क्या होता है कि इनिशियलाइजेशन के वक्त हमें उसके सारे एलिमेंट्स को जो है ना वो initialize करना पड़ेगा। लेट्स सपोज यहाँ पे फिर साइज़ ना आता, वहाँ पे फाइव आ जाता, और हम इक्वल टू लगा कर उसके बाद हम ये ब्रैकेट लगाते हैं तो उसमें इंटीजर अरे में क्या होता था कि हम वन टू थ्री फोर फाइव लिखते थे इस तरह से। लेकिन इसमें करेक्टर है तो हम पांच करेक्टर्स लिखेंगे, लेकिन आपको पता है कि जब हम करेक्टर डाटा टाइप्स के बारे में बात कर रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि करेक्टर जो है, जैसे करेक्टर नेम है उसमें अगर चीज़ स्टोर करनी है तो हम एक सिंगल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर कोई भी करेक्टर लिख के स्टोर करते थे। बट अब आप और तो इसी तरह से करेक्टर अरेज में भी अब हम जो भी एलिमेंट स्टोर करेंगे, लेट्स सपोज अब फाइव एलिमेंट स्टोर करने हैं तो अब हम वो करेक्टर एक इन्वर्टेड कॉमास के अंदर स्टोर करेंगे, जैसे ए, ठीक है, उसके बाद कॉमा, जिस तरह हर एलिमेंट सेपरेटेड होते हैं कॉमास के साथ, और फिर inverted comma B and C and same goes for next. तो इस तरह से हम जब भी एक साइज़ डिक्लेयर कर देते हैं उसके बाद हम उसी के साथ initialize भी कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल इसको मैं ख़त्म कर देता हूँ, तो मैं इसको डिक्लेयर और initialize कम्प्लीटली कर ही देता हूँ, ठीक है, क्योंकि अब हम कर रहे हैं तो इसको कर ही देते हैं। तो अब ये बाहर आ चुका है, तो इसको भी मैं इसके अंदर ही जो है वो initialize और डिक्लेयर कर देता हूँ। तो अब यहाँ पे अब हमारा A B C D E जो है वो एक करेक्टर अरे में स्टोर हो चुका है। अच्छा, अब मुझे इसका आउटपुट करवाना है तो मेरे पास दो तीन इसके वेज हैं, तो मैं इसको ई को लास्ट करता हूँ। तो मेरे पास इसके दो तीन वेज हैं। मैंने आपको बताया था कि, कि इसकी इंडेक्सेस और पोजीशंस की बात कर लेते हैं। इंडेक्स क्या होता है, किसी भी अरे का जो भी पर्टिकुलर एलिमेंट है उसका पोजीशन या लोकेशन क्या है। तो आपको बताया था कि इंटीजर अरेज में क्या होता था कि जो पहला इंडेक्स होता था, अगर हम जनरल उसको यूजुअली देखें तो उसका पहली पोजीशन को वन कहना चाहिए, बी को टू कहना चाहिए। इंटीजर अरे की बात कर रहा हूँ, वहाँ पर जो भी एलिमेंट होता था उसको वन कहना चाहिए, टू कहना चाहिए, three four so goes and so goes for next. लेकिन उसमें इंडेक्स माइनस वन का सीन था, यानी कि पहले एलिमेंट का इंडेक्स जीरो, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर। तो इसका मतलब है कि लास्ट एलिमेंट का इंडेक्स साइज माइनस वन होता था, क्योंकि साइज फाइव है तो जीरो से क्योंकि इंडेक्स स्टार्ट हो रहा है तो लास्ट एलिमेंट का साइज फोर हो जाता। तो इस तरह से हम इंडेक्स माइनस वन के हिसाब से या साइज माइनस वन के कंसेप्ट से वहाँ पर उसकी पोजीशन या इंडेक्स के बारे में डिस्कस करते थे। इसी तरह से करेक्टर में भी ये होता है कि जो पहला एलिमेंट है उसका इंडेक्स जीरो होगा, ठीक है, उसके बाद दूसरे एलिमेंट का index one and same goes, और लास्ट एलिमेंट का इंडेक्स फोर हो जाएगा। अच्छा, अब मुझे इसको आउटपुट करवाना है तो मैं इसके लिए पांच स्टेटमेंट्स यूज़ कर सकता हूँ, जैसे C out name of I. So अब मैं इसको अगर आउटपुट करवा दूँ तो you will see कि A will print out name of I, sorry name of I नहीं, नेम ऑफ जीरो, क्योंकि आई हमने कोई डिक्लेयर नहीं किया। तो मैं ये भी कर सकता था कि integer I is equal to zero और फिर नेम ऑफ आई करता तो मेरे पास पहला एलिमेंट आउटपुट हो जाता, लेकिन अभी मैंने नेम ऑफ जीरो कर दिया तो you can see कि ए जो है वो प्रिंट आउट हो रहा है। इसी तरह से मैं पांच डिफरेंट डिफरेंट स्टेटमेंट्स लिख दूंगा नेक्स्ट लाइन्स में कि आप नेम ऑफ वन प्रिंट कर दें तो जिसमें बी प्रिंट हो जाएगा अगर आपको मैं दिखाऊं, और इसी तरह नेम ऑफ फोर तक मैं चलूँ तो A B C D E जो है वो सारे प्रिंट हो जाएंगे। लेकिन मैं इसके लिए ज़्यादा एक हल कर लेता हूँ। मैंने फॉर लूप आपको पढ़ाए हैं, आप अगर वो वीडियो नहीं देखा तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सी प्लस प्लस का प्ले लिस्ट एक्सेस कर लें, जहाँ पे आपको पता लगेगा कि किस तरह से हम लोग फॉर लूप के बारे में बात करते हैं। तो फॉर लूप मैंने क्योंकि आपको पढ़ाए हुए हैं तो हम लोग फॉर लूप को initialize कर देते हैं for int I is equal to zero, और क्योंकि I is less than always जितना उसका साइज़ है, क्योंकि आपको पता है कि आई ज़ीरो से स्टार्ट होगा तो zero one two three four five four five पे वो टर्मिनेट होना चाहिए क्योंकि ई का इंडेक्स फोर है तो I should be less than five. Okay, उसके बाद आई प्लस प्लस, अब मैं एक सिंपल स्टेटमेंट प्रिंट करवा देता हूँ C out name of I and उसके बाद मैं यहाँ पे एक स्पेस दे देता हूँ। ये वाली स्पेस, ठीक है, सॉरी ये वाली स्पेस। इसका क्या मतलब है कि ये दो दो सी आउट स्टेटमेंट्स को मैंने कन्वर्ट कर दिया है, मर्ज कर दिया, सॉरी, कि पहले वो नेम ऑफ आई यानी कि name of zero A print होगा, उसके बाद एक स्पेस प्रिंट हो जाएगी, ठीक है, उसके बाद बी प्रिंट होगा, फिर स्पेस, फिर सी, इस तरह से एक ही लाइन में विद स्पेसेस ये सारे एलिमेंट्स प्रिंट हो जाएंगे। अगर मैं इसको रन करूँ so you can clearly see कि किस तरह से A B C D E जो है वो प्रिंट हो चुका है। तो अगर आपको इसका कन्फ्यूजन है तो मैं ऑल ऑल्दो इसको पहले बता चुका हूँ, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ फिर से कि ये हमने दो स्टेटमेंट्स यूज़ किए हैं। अगर मैं सी आउट, ये स्पेस के लिए होता है कि अगर आप दो कोमाज लगाएं, डबल इन्वर्टेड कोमाज, उसके दरमियान में एक जो बार ब्रैकेट होती है, जो बार स्पेस होती है उसको एंटर कर दें, तो ये जो इतनी स्पेस है ये एक स्पेस के लिए होता है। अगर आपने इसको मर्ज करके लिखना है तो आप सिंपल नेम ऑफ आई के बाद आप लेस देन लेस देन और ये स्पेस दे देंगे तो इट विल वर्क फाइन। तो ये तो था कि किस तरह से हम एक करेक्टर अरे को initialize करते हैं, डिक्लेयर करते हैं और उसके बाद हम लोग उसमें डाटा स्टोर करवा कर उसका आउटपुट करवा देते हैं। लेकिन जिस तरह से हमने इंटीजर अरेज में एक चीज़ सीखी थी कि हम किस तरह से आ, किस इंटीजर अरे में हमने देखा था कि हम इनिशियल डिक्लेयर तो उसको साइज़ कर देते हैं, ठीक है, लेकिन हम लोग यूज़र से इनपुट लेते हैं कि वो कितने करेक्टर में कौन सी चीज़ एंटर करना चाहता है। अभी तो हमने A B C D E जो है वो आ, खुद एंटर कर दिया था, खुद फीड कर दिया था, लेकिन अगर हम ये ऑप्शन यूज़र को देना चाहें तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए सिंपल सी एक चीज़ है, आप पहले उसका साइज़ के साथ उसको डिक्लेयर करोगे, ठीक है। अब उसी के लिए आप साइज़ आप यूज़र से ले सकते हो, जैसे मैंने वो जो स्टेटमेंट ख़त्म कर दी थी इंट साइज़ के नाम से, so you can write that statement कि enter the size of array, जो अरे का आपका साइज़ है, और उसके बाद आपने स्टोर किस में करवाना है वो सी इन करके साइज़ में आपने वो स्टोर करवा लेना है। तो इसका अब आपने ये फाइव की जगह पे अब आपने साइज़ लिख देना है। तो अब क्या होगा कि नेम आपके पास एक अरे है जिसका साइज़ क्या है जो आपने यूज़र सेंटर लिया है, लेट्स सपोज वो हमारे केस में फाइव ही होगा हमेशा से, क्योंकि हम इतना बड़ा साइज़ करेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो फाइव हम कर लेते हैं। अब यहाँ पे आई लेस देन फाइव नहीं रहेगा, अब आई लेस देन साइज़ है। अच्छा, अब अब एक चीज़ देखें कि ये जो प्रिंट आउट स्टेटमेंट है it is for output, input के लिए भी हमें एक फॉर लूप लगाना पड़ेगा, सीन यूज़ करना पड़ेगा उसके लिए। तो अब हम देख लेते हैं कि किस तरह से कोई ऐसी करेक्टर अरे का इनपुट लेते हैं जो कि यूज़र डिफाइंड, जो मतलब यूज़र जो उसको डिफाइन करता है, जो यूज़र उसकी वैल्यूज़ देता है, हम उसको कंपाइल टाइम पे नहीं देते। कंपाइल टाइम क्या होता है कि ये जो अभी मैं कुछ यहाँ पे चेंजिंग कर दूँ उसको कंपाइल टाइम कहते हैं। रन टाइम क्या होता है, जब यूज़र्स जब उसको रन करता है प्रोग्राम को, वो कुछ एंटर इनपुट करता है तो वो रन टाइम होता है। तो अब अब मैं इसके अगर इसी फॉर लूप को मैंने कॉपी कर लिया है, अब आपको पता है कि फॉर लूप जो है वो फोर टाइम्स चल रहा है, यानी कि साइज़ से एक टाइम कम चल रहा है। तो हमारे केस में क्योंकि मैं कहा कि फाइव ही साइज़ रहेगा, तो मैं अगर इसी फॉर लूप में सी इन साइज़ आई कर दूं तो इसका मतलब ये है कि ये लूप मेरी हेल्प कर रहा है जो करेक्टर अरे है, करेक्टर नेम एक अरे है जिसका साइज़ फाइव है, तो उसके हर इंडेक्स पे क्या होगा, पर्टिकुलर जो करेक्टर इनपुट लेगा उसमें वो स्टोर हो जाएगा। तो इट मीन्स कि इस लाइन के बाद हमारे पास जो नेम के नाम से करे है वो फुल हो चुकी है। ये फॉर लूप बेसिकली इनपुट के लिए है and this for loop is for output. तो अब ये होगा कि साइज़ भी हमारे से लेगा, उसके बाद मैं यहाँ पे एक और स्टेटमेंट भी दे सकता हूँ कि एंटर दी अरे एलिमेंट्स। तो उससे क्या होगा कि हमें पता लग जाएगा कि अरे एलिमेंट्स हमने यहाँ पे एंटर करने हैं। तो मैं यहाँ पे एंडल स्टेटमेंट भी दे देता हूँ। अब मैं इसको रन करता हूँ तो अब आप देखेंगे कि अच्छा size of I, sorry size of I नहीं है, ये नेम ऑफ आई है। तो नेम ही हमने डाटा फिट करना है ना, तो ये नेम ऑफ आई। अब इसको रन करते हैं तो यू विल क्लियरली सी कि वो पहले हमसे साइज़ पूछेगा, मैं फाइव एंटर कर देता हूँ। और अरे का एलिमेंट्स क्या हैं, ए बी सी ई और एफ। डी मैंने लिखा ताकि आपको क्लियर हो, हो जाए कि आप जो भी एलिमेंट लिखेंगे वही आउटपुट आएगी। तो ये देखें A B C E F. तो this is how you can you declare a character array, you initialize a character array, you take input and display that output. तो ये था आज का ये वीडियो और आई होप कि आपको क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट आने वाले वीडियो में हम करेक्टर अरेज के इंटरेस्टिंग क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं, तो आप मेक श्योर कर लें कि चैनल सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।